हेलो गाइस, आज हम किचन में यूज होने वाले सभी tools और यूटेंसिल्स के बारे में जानेंगे, उनके नाम और काम हिंदी और English में। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे घरों में हम चपाती बनाने से पहले आटे को छलनी से छानते हैं। आटा छानने वाली छलनी को हम कहते हैं सिफ्टर। सिफ्टर ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करने और गुच्छों या मोटे दानों को अलग करने के लिए यूज किया जाता है। इसके बाद अब आटे को हम गूंथते हैं। गूंथने को कहते हैं नीडिंग। घरों में हम नॉर्मली रूप से आटे को परात में गूंथते हैं और परात को कहते हैं हाई हिप्ड प्लेटर। जब हमारा आटा गुथ जाता है तो उस गुथे हुए आटे को हम डो कहते हैं। फिर डो से हम छोटे-छोटे रफ हिस्से बनाते हैं जिसे लोई कहा जाता है। लोई को चकले पर बेलन की सहायता से बेला जाता है। नीचे फ्लैट बोर्ड को हम चकला और ये सिलेंड्रिकल चीज को हम बेलन कहते हैं। चकले को हम रोलिंग बोर्ड और बेलन को English में रोलिंग पिन कहते हैं। कई जगह पर इसे पेस्ट्री बोर्ड और पेस्ट्री रोलर भी कहा जाता है। अब चकले बेलन से हमने गोल रोटी बना ली। अब इसे पकने के लिए हम तवे पर डालते हैं। तवे को हम कहते हैं ग्रिडल या फ्लैट पैन। तवे को गर्म करने के लिए हम गैस स्टोव का यूज करते हैं। गैस स्टोव के ऊपर लगी होती है चिमनी, जिसे यूके में नॉर्मली रूप से कुकर हुड कहा जाता है और यूएस में रेंज हुड। अपने यहाँ पर हम इसे नॉर्मली चिमनी कहते हैं। जब रोटी के एक साइड गर्म हो जाती है तो चिमटे की हेल्प से पलट देते हैं। इसे कहते हैं टोंग्स। टोंग्स को हम गर्म चपाती सर्व करने के लिए भी यूज करते हैं। लेकिन यदि आप पराठा बना रहे हैं तो चिमटे से उठाना या पलटना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए हम यूज करते हैं पलटा, जिसे कहते हैं टर्नर या फ्लैट स्पून या फ्लिपर या spatula. These are available in different variety and material. Spatula is also used for spreading और मिक्सिंग समथिंग। इंडिया के काफी सारे ग्रामीण एरिया के अंदर हम चूल्हे का यूज करते हैं। इन्हें कहते हैं हार्थ और स्टोव। कई जगह हम पोर्टेबल या मूवेबल अंगीठी का भी यूज करते हैं। अंगीठी को कहते हैं ब्रेजर। कई एरियाज में या घरों को गर्म करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। ग्रामीण एरिया में चूल्हे में हम लकड़ी के साथ उपलों का भी यूज करते हैं। इन्हें कहते हैं डंग केक्स। इसके अलावा रेस्टोरेंट्स या शादी समारोह में चपाती को तंदूर में भी पकाया जाता है, जिसे कहते हैं क्ले ओवन। घरों में रोटी के साथ बनती है सब्जी। वेजिटेबल्स कटिंग या चॉपिंग के लिए हम यूज करते हैं चॉपिंग बोर्ड का। कटिंग से पहले कई सब्जियों या फलों के छिलके भी उतारने पड़ते हैं। इसके लिए हम यूज करते हैं पीलर। हर्ब्स को स्निप करने या किसी पैकेट को कट करने के लिए हम यूज करते हैं किचन सीयर्स का, यानी कैंची का। सब्जी को हम या तो कुकर में बनाते हैं या ग्रामीण एरियाज में हांडी में बनाते हैं, जिसे कहते हैं काल्ड्रन। इसी से मिलते जुलते एक और नाम है डेगची। इसके ऊपर से हांडी की तरह ही नैरो नेक होती है, लेकिन पहले के ज़माने में ज़्यादातर ये पीतल या कॉपर की बनी होती थी। कई लोग डेगची को English में सॉस पैन या स्ट्यू पॉट भी कहते हैं।
इसके अलावा पकाने के लिए हम यूज करते हैं पतीला या भगोने का। इन्हें English में कहते हैं पोट या वेसल्स। कई बार इसे हम सॉस पोट या सॉस पैन के नाम से भी जानते हैं। फर्क बस इतना है, प्रोफेशनल लोग सॉस के लिए अलग से पोट या पैन रखते हैं, जिसे सॉस पैन या सॉस पोट कहते हैं। पैन की डेप्थ थोड़ी कम होती है और पोट थोड़ा बड़ा होता है, जिसे लार्ज क्वांटिटी के लिए यूज करते हैं। इन सभी के टॉप हिस्से को ढकने के लिए हम ढक्कन का यूज करते हैं, जिसे लिड कहते हैं। आजकल छोटे-छोटे परिवार हो गए हैं तो सब्जी कम बनानी पड़ती है, इसके लिए हम बड़े पतीले या डेगची नहीं यूज करते। इसके लिए आजकल हम यूज करते हैं फ्राई पैन। चाहे थोड़ी बहुत सब्जी गर्म करनी हो, कुछ सोते या फ्राई करना हो, थोड़ी बहुत सब्जी बनानी हो, फ्राई पैन इज सफिशिएंट. आजकल नॉन स्टिकी फ्राई पैन काफ़ी पॉपुलर हो रखे हैं। कई गर्म कंटेनर्स या पतीलों को पकड़ने के लिए हैंडल नहीं होता, तो उन्हें उठाने के लिए हम यूज करते हैं पिंसर्स यानी संडासी का। इसके अलावा गर्म चीज़ों को उठाने के लिए हमारे पास कई तरह के चिमटे भी होते हैं, इन सभी को हम किचन प्लायर्स भी कह देते हैं। इसके अलावा गांव में हम कढ़ाई को भी यूज करते हैं। लार्ज क्वांटिटी में मिठाई बनाना हो या फिर चनों को भूनना हो, कढ़ाई काम आती है। आजकल छोटी कढ़ाई भी बनी होती हैं जो गैस स्टोव के लिए कामयाब हैं, जिन्हें हम सोते या डीप फ्राई करने के लिए भी यूज करते हैं। कढ़ाई को हम कहते हैं वोक। कढ़ाई में जब गर्मा गर्म पकोड़े तले जा रहे हों तो उन्हें उठाने के लिए हम यूज करते हैं झरने का, जिसे कहते हैं स्ट्रेनर। इसी के तरह एक होता है स्कीमर, जिसका काम होता है उबलते हुए तेल से झाग निकालने का। जैसा आपने घर में मम्मी को घी को गर्म करते वक्त इम्प्योरिटीज को हटाने के लिए इसका यूज करते हुए देखा होगा। आजकल इनकी काफी सारी वैरायटी मार्केट में अवेलेबल है। घी से याद आता है मक्खन। पहले गांव में दूध से मक्खन निकालने के लिए हम यूज करते थे मथनी का, इसे English में कहते हैं चर्नर या चर्निंग स्टिक। अभी हमने कढ़ाई की भी बात की थी, उससे याद आता है गाजर का हलवा। इसके लिए हमें गाजरों को ग्रेट करना होता है। ग्रेट का मतलब छोटे-छोटे पीसीज में श्रेड करना होता है, जिसके लिए हम यूज करते हैं ग्रेटर का, हिंदी में कद्दूकस। जब आप रोटी, सब्जी या कोई डेजर्ट बना लेते हैं तो अब बारी आती है परोसने की। चपाती को सब्जी के साथ प्लेट में रखकर परोसते हैं। प्लेट को हम प्लेट ही कहते हैं। सब्जी को हम कटोरी में डालते हैं, जिसे बॉल कहते हैं। सब्जी को पतीले या कुकर से निकालने के लिए हम कड़छी का यूज करते हैं, जिसे लेडल कहते हैं। कई बार जब मेहमान आते हैं तो हम काफ़ी सारे आइटम्स बना लेते हैं, तो प्लेट में सारे आइटम नहीं रख सकते, इसके लिए यूज करते हैं थाली, जिसे प्लेटर कहते हैं। इसके साथ जब सब्जी एक्स्ट्रा चाहिए तो हम डोंगों में रख देते हैं, जिसे कहते हैं असोर्टेड सर्विंग बॉल। इनसे एक और इक्विपमेंट याद आता है, कैसरोल। आजकल के कैसरोल को हम चपाती को लंबे टाइम तक गर्म रखने के लिए यूज करते हैं। इसके अलावा ग्रामीण एरियाज में एक्स्ट्रा चपाती को रखने के लिए हम यूज करते थे बोइया, जिसे कहते हैं ब्रेड बास्केट या पाव की टोकरी।
वैसे फॉर योर नॉलेज कैसरोल एक टाइप की डिश भी होती है और साथ में एक टाइप का इक्विपमेंट भी होता है जो ओवन में चीज़ों को पकाने के लिए यूज होता है। अब इस प्लेट में रखे आइटम्स को खाने के लिए हम यूज करते हैं स्पून यानी कि चम्मच, फोर्क यानी कि कांटा, और रेस्टोरेंट में तो आपको ऐसा नाइफ भी देखने को मिलता है जिसे कहते हैं छुरी। ये किचन वाला नाइफ नहीं होता, इसे खाने को नॉर्मली रूप से काटने के लिए या बटर स्प्रेड करने के लिए यूज किया जाता है। इन सभी को मिलाकर एक टर्म यूज की जाती है Cutlery, यानी कि चम्मच, कांटा, छुरी, इन सबको हम Cutlery कह देते हैं। इसके अलावा जैसे प्लेट, कप, बाउल, इन सबको हम Crockery कहते हैं, स्पेशली जो बोन चाइना या चीनी मिट्टी के बने होते हैं। अब घर में जब कोई मेहमान आ जाता है तो नॉर्मली रूप से आप उसे ठंडा या गर्म पूछते हैं, और हमारे इंडियंस की स्पेशलिटी है चाय। तो चाय यानी कि टी सर्व की जाती है एक ऐसे पोट से जिसे हम टी पोट कहते हैं। टी पोट यानी कि चायदानी। टी पोट से चाय डाली जाती है टी कप्स में, जिसे हम प्याली कहते हैं, और टी कप्स काफी गर्म होते हैं तो इसे एक सॉसर पर रख कर दिया जाता है, इसे कहते हैं चाय तस्तरी। अब इन सभी बर्तनों को हम वॉश करते हैं सिंक के अंदर। सिंक को हम सिंक के नाम से ही जानते हैं, लेकिन Hindi name we can say रसोई की होदी। साफ करने के लिए हम यूज करते हैं डिश वॉशिंग सोप और लिक्विड, और स्टील वूल से इसे रगड़ते हैं। इसे कहते हैं जूना, English में स्क्रब। धोने के बाद बर्तनों को हम डिश रैक या प्लेट रैक में रख देते हैं, जिसे हम हिंदी में बर्तन टोकरा या टोकरी कहते हैं। चलिए अब वापस आते हैं किचन में। किचन में ड्रेस को गंदा होने से बचाने व गर्म चीजों से प्रोटेक्शन के लिए हम यूज करते हैं एप्रन, यानी कि तहबंद का। मिल्क को डालने के लिए यूज करते हैं डोलची, जिसे मिल्क कैन कहते हैं। फिर क्रीम को फेंटने के लिए हम यूज करते हैं विस्कर, यानी कि फेंटने का। ऐसे ही मसालों के डिब्बों को हम कहते हैं स्पाइस कंटेनर। स्पाइस कंटेनर आपको काफ़ी वेराइटीज में काफ़ी मटेरियल के मिल जाते हैं, जैसे प्लास्टिक, ग्लास, सिरामिक एटसेट्रा। इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ों को रखने के लिए हम मेटल, प्लास्टिक या चीनी मिट्टी के कंटेनर यूज करते हैं, जिनके ऊपर ढक्कन लगा होता है। इन्हें कैनिस्टर कहते हैं, हिंदी में कनस्तर। साथ ही चीनी मिट्टी के ऐसे कनस्तर कंटेनर्स को हम मर्तबान भी कहते हैं, जिसमें हम अचार रखते हैं। This is called jar. ऐसे ही हमारे यहाँ पर होता है एक चकोना डिब्बा, जिस पे ढक्कन और कुंडी लगी होती है, इसे हम कहते हैं पीपा। ये भी एक प्रकार का कनस्तर ही होता है। फिर है लोटा, जिसे English में हम कहते हैं राउंड वाटर पोट। ये है कीप, called funnel in English. इसका यूज हम लिक्विड को एक कंटेनर से दूसरे में ट्रांसफर करने के लिए करते हैं। फिर किचन में कुंडी सोटे को कौन नहीं जानता। कुंडी is called mortar and सोटा is pestle. इनका एक बड़ा वर्जन भी होता है, खासकर हरियाणा में, जिसे हम उखड़, उखड़ी या मुसल कहते हैं।
फिर किसी चीज को पीसने के लिए हम यूज करते हैं ग्राइंडर, कॉल्ड चक्की इन हिंदी। नॉर्मली रूप से जो भी चीज पीसने के काम आती है उसे हम ग्राइंडर ही बोलते हैं। कॉमनली we से आटा चक्की इन हिंदी। किसी लिक्विड को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं मेजरिंग कप्स। लिक्विड से याद आया लेमन सोडा, तो लेमन को स्क्वीज या निचोड़ने के लिए हम यूज करते हैं लेमन स्क्वीजर का, यानी नींबू निचोड़ने वाला। नट्स के हार्ड सेल को क्रैक करने के लिए हम यूज करते हैं नट क्रैकर, हिंदी में सरोता। यह है पिचर, कॉल्ड मटकी in Hindi. It is a small container with spout for storing and pouring liquid. आजकल मटकों को भी हम पिचर ही कहते हैं। वेल गाइज, आज के लिए इतना ही। एक वीडियो में सारे यूटेंसिल्स या tools को कवर करना मुश्किल है, फिर भी जो रह गए हैं आप कमेंट्स में नीचे लिखिए, उन्हें हम इसके दूसरे पार्ट में कवर करेंगे। आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको पसंद आई है तो लाइक बटन जरूर दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।